हाय, मैं हूं CA Gaurav Sabharwal, A Team Commerce Academy Indore से, और इस video के अंदर हम बात करने वाले हैं एक सवाल जो काफ़ी समय से आप लोग पूछ रहे हैं। सर, ACCA के साथ हमें क्या करना चाहिए, हमें Graduation में कौन सा कोर्स परस्यू करना चाहिए, करना चाहिए भी नहीं करना चाहिए, या फिर अगर हम करते हैं तो रेगुलर करें या प्राइवेट। आइए समझते हैं साथ में। Welcome to another episode of ACCA live. ये एक हमारा रेगुलर सेगमेंट है जिसके अंदर हम लगातार ACCA से रिलेटेड न्यूज़ और अपडेट्स के बारे में बातचीत करते हैं और साथ ही साथ में ACCA के video लेक्चर्स भी यहाँ पर अपलोड होते हैं। हम video के अंदर आगे बढ़ें इससे पहले बस मेरी एक छोटी सी बात आप सुन लो। अगर पहली बार आप इस चैनल पे आए हो और आप अभी सोच रहे हो ट्वेल्थ के एग्ज़ाम कैंसिल हुए हैं और आप अभी सोच रहे हो कि भाई ACCA करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो सब्सक्राइब करना एक अच्छा आइडिया रहेगा, क्योंकि मैं लगातार बहुत तेज़ी से ऐसे वीडियोस लाता जा रहा हूँ जिसके अंदर जो भी आपके ACCA से रिलेटेड डाउट्स हैं ना, फटाफट से क्लियर हो जाएंगे। और हाँ, video अच्छी लगी तो लाइक करने में शर्माना मत। फिलहाल आते हैं हमारे सवाल पे कि सर सिर्फ ACCA क्यों ना कर लें, Graduation क्यों करें साथ में। तो Graduation के क्या बेनिफिट्स हैं इसके बारे में बातचीत कर लेते हैं, मगर उससे पहले एक डिस्क्लेमर। भाई अगर हमने BCOM या BBA या Graduation में कुछ नहीं किया और सिर्फ ACCA कर लिया तो क्या हमें जॉब मिलने में दिक्कत आएगी या फिर हमें सैलरी कम मिलेगी? तो दोनों में से कुछ भी नहीं होगा। अगर आप एक प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन करते हैं, भले ही वो ACCA हो या CA हो, और इंडिया के अंदर ही आप जॉब देख रहे हैं, तो प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन होते से ही एम्प्लॉयर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपने Graduation किया भी है कि नहीं। दूसरी बात है, क्या सर मुझे सैलरी कम मिलेगी? Graduation से कोई वैल्यू एडिशन नहीं हो सकती आपके प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन के अंदर, भले ही वो ACCA हो या CA हो। हैविंग that said, Graduation के फिर भी कुछ बेनिफिट्स हैं जिसकी वजह से मैं रिकमेंड करता हूं कि Graduation साथ में ACCA के करना चाहिए। फटाफट से देख लेते हैं क्या बेनिफिट्स हैं। पहला और बड़ा सिंपल सा बेनिफिट तो ये है कि अगर बाय चांस ACCA करने में हमें थोड़ा समय लग गया for whatever reason, personal और अदरवाइज, अगर तीन साल के अंदर ACCA नहीं हुआ तो भी तीन साल में Graduation तो हो जाएगा। हमारे हाथ में कुछ आ चुका है, एक डिग्री आ चुकी है, इससे कुछ सेटिस्फैक्शन तो आएगा और ये सेटिस्फैक्शन मोटिवेट करेगा आपको कि थोड़ी सी और मेहनत करके ACCA क्वालिफिकेशन भी हासिल कर ली जाए। और इसी के आगे मैं एक बात और बोलूँगा कि भाई अगर आप तीन साल के अंदर अंदर वीज़ा के लिए अप्लाई करके इंटरनेशनली कहीं जाना चाहते हैं, फर्दर किसी कोर्स को, मास्टर्स को परस्यू करके वहीं पे वर्क वीज़ा लेना चाहते हैं और आप ACCA पे डिपेंड हो गए, थोड़ा समय लग गया, तभी भी Graduation आपको मदद करेगा, जस्ट इन केस ACCA आपका तीन साल के अंदर फिनिश नहीं होता है। अब जब हमने ये एस्टैब्लिश कर लिया है कि Graduation कर लेना चाहिए, तो ये भी जानना ज़रूरी कि ACCA के साथ कौन सा कोर्स हम करें तो बेटर होगा। तो ब्रॉडली हमारे पास दो ऑल्टरनेटिव्स हैं। आप या तो BCOM या उसके कुछ वेरिएंट्स कर सकते हैं जैसे कि बैफ या BCOM ऑनर्स, दूसरा ऑप्शन हमारा होता है BBA या उसका दूसरा वेरिएंट जैसे कि बीएमएस आप कर सकते हैं। बट वो स्टूडेंट्स जो थोड़ा पैसा बचाना चाहते हैं उनके लिए ऑप्शन नंबर वन यानी कि BCOM या उसका कोई वेरिएंट एक अच्छा ऑप्शन हो जाता है। अब यहाँ पर एक सवाल और आ जाता है, सर दोनों साथ में करेंगे तो मैनेजेबल होगा क्या? चलें इसके ऊपर भी बातचीत कर लें। देखें, अगर आप नॉलेज लेवल की प्रिपरेशन अभी शुरू कर रहे हैं, अगर आप इन तीन में से दो पेपर को एक बार में पढ़ें which is a good idea, तो भी दो से ढाई घंटा ऑन ए डेली बेसिस अगर आप पढ़ पाते हैं तो आपका ACCA नॉलेज लेवल का प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो जाएगा। अगर आप स्किल लेवल में एंटर करते हैं अपने Graduation के साथ साथ ही, तो वहाँ पर छः पेपर हैं। अब ये तो किसी ने नहीं बोला कि छः पेपर आप एक साथ करें, आप यहाँ पर भी दो दो पेपर करके अपना प्रिपरेशन कर सकते हैं। स्किल लेवल के अंदर भी अगर दो पेपर आप एक साथ पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर तीन घंटा ऑन एन एवरेज आपको लगेगा डेली बेसिस पे, और इसका भी प्रिपरेशन आप अच्छे से कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको थोड़ा प्रेशर लग रहा है तो ढाई घंटा या तीन घंटे की बजाय अपना समय कम कर लें and instead of preparing two papers और three papers at a time, आप एक पेपर एक बार में प्रिपेयर करें, वहाँ पर प्रेशर आपका कम हो जाएगा। जब BCOM के आपके एग्ज़ाम आ जाएं तो थोड़ी देर के लिए ACCA को ब्रेक दे दें, और एक सेमेस्टर और दूसरे सेमेस्टर के बीच में थोड़ा सा गैप मिल जाता है तो उस गैप को यूटिलाइज कर लें और तब अपनी पढ़ाई को स्पीड अप कर लें। आपके Graduation के टाइम टेबल के साथ लेट से आपका कोचिंग का टाइम टेबल अगर मैच नहीं हो रहा है तो आप रिकॉर्डेड लेक्चर ले लें, ताकि जब जब जैसे जैसे आपको समय मिले आप रिकॉर्डेड लेक्चर्स करते रहें। जैसे हमारे कई सारे स्टूडेंट्स हमारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर एक दिक्कत ज़रूर आती है, डिसिप्लिन लाना थोड़ा सा मुश्किल है। जैसे कि आज हमने पढ़ाई कर ली, कल मन नहीं कर रहा तो पढ़ाई नहीं करी, या फिर बारिश हो गई, पकौड़े बन रहे हैं घर पे तो आज पढ़ाई नहीं करते कल करेंगे, ऐसी दिक्कत आ सकती है। इसके अंदर हम हमारे स्टूडेंट्स को मदद करते हैं एक स्टडी प्लान बनाने के लिए, जिसके अंदर टारगेट सेट होते हैं कि जो भी सब्जेक्ट वो पढ़ रहे हैं उसके कौन से चैप्टर उन्हें कब कर लेने चाहिए और क्वेश्चंस कब तक फिनिश कर लेने चाहिए और कब उन्हें मॉक टेस्ट देने चाहिए टू इंश्योर कि उनकी प्रिपरेशन अच्छी है कि नहीं। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं जस्ट इन केस, या फिर आप कहीं से भी रिकॉर्डेड लेक्चर लेकर के पढ़ रहे हैं और ऐसा आपको समझ में आ रहा है कि भाई हम थोड़ा डिसिप्लिन तरीके से नहीं पढ़ पा रहे हैं और मेरी हेल्प चाहिए इस स्टडी प्लान के अंदर, कमेंट सेक्शन के अंदर बता दें, या फिर ये जो नंबर फ्लैश हो रहा है ना, कॉल कर दो, मैं मदद कर दूंगा। और आखिरी ऑप्शन, अगर रेगुलर कॉलेज की वजह से आपको बहुत दिक्कत हो रही है ना, तो आप कॉरेस्पॉन्डेंस से अपना Graduation कर सकते हैं, मगर ये ध्यान रखें कि रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, मगर ये ध्यान रखें कि जिस भी कॉलेज से आप ये कोर्स कर रहे हैं वो यूनिवर्सिटी से रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए। देखिए, जब मैं सीए कर रहा था हमारे पास तो कॉलेज जाने का समय नहीं होता, बिकॉज चार्टर्ड अकाउंटेंसी के अंदर कम से कम चार पेपर तो आपको एक बार में प्रिपेयर करने ही होते हैं। मगर क्योंकि ACCA ये आपको ऑप्शन देता है तो रेगुलर कॉलेज भी जाया जा सकता है, बट ये चॉइस मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। ये डिसीजन मुझे नहीं लगता बहुत कॉम्प्लेक्स है, मगर ये डिसीजन बड़ा ज़रूर है। अगर अभी भी आपको कुछ क्वेरीज हैं, कुछ डाउट्स हैं, सर आपने ये कवर नहीं किया, ये बता दो, अगर हम ऐसा करना चाहते हैं तो क्या करें, कमेंट सेक्शन है ना, फटाफट से कमेंट करना शुरू कर दो यार। एंड अगेन वीडियो को लाइक करना मत भूलना और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना। I wish you all the best for your career. अभी के लिए इतना ही। आपके CA Gaurav Sir आपको दैट्स राइट नेक्स्ट video में मिलेंगे।